किसान भाईयो नमस्कार किसान एग्रिकल्चर में आपका स्वागत है आज हम आपको फोद शाला दिखाएंगे जिसमें हमने कई प्रकार की पोद का निर्मान किया है यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे यह क्रांती मिर्ची साल्ट है क्रांती मिर्ची की पोद है यह यह पोद अब लगानी लिक तयार हुई है यह देख सकते हैं क्रांती मिर्ची है इसमें देखो यह पोद भी तयार हो गई है इसमें क्रांती मिर्ची लगती है यह मिर्ची का प्रोडेक्शन बहुत अच्छा होता है इसमें हम आपको दिखाएंगे जब मिर्ची का प्रोडेक्शन होएगा तब आप देख सकते हैं ये पोद साला है क्रांग तियर्ची देखी इधर देखी आप ये देखो पोदे बिल्कुल तयार हो गए है लगाने के लिए ये देखी पोदित तयार है लगाने के लिए आप देख सकते हैं इसका तना बिल्कुल तयार हो गया हम अब इसको लगाएंगे दो चार दिन में उसके बाद में इसमें अच्छा प्रोडेक्शन मेंने की संभावना है साथ में हम आपना बेंगण है बेंगण की पोद भी दिखाते हैं ये देखो ये नोरंग बेंगण है जिसकी वेराइटी medium size का आलू की size का बैंगन होता है जिसका कलर pure नीला होता है अब देख सकते हैं यह यह बैंगनों की पोष़़द है 省ँँ देखे आप यह बैंगनों की पोष़़द हमने त yayर किये नावरंग बैंगन इसकी वेराइटी है pure नीला निला बैंगन प्रोडेक्शन है इसका आप देख सकते हैं यह बैंगनों की पोद भी तयार होगे लगाने के लिए इतना देख सकते हैं इसका यह तयार होगे लगाने के लिए पोद शाला है यह हमारी साथ में हमने कुछ वहां पर आप देख सकते हैं वहां पर टामाटर की पोद है थोड़ी है लेकन वो टामाटरों की पोद है उसके आगे और ये बैंगनों की पोद है ज्यादा हमारी पास यहाँ पे बैंगनों की पोद है हम ज्यादा बैंगन लगाएंगे तो किसान भाईयो आप भी इस तरह अपने घर में पोदसल तयार करके और अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं आप बैंगनों से देख लीजिए आप यह मिर्चियों की पोद है जो भी हमने बताई थी क्रांटी मर्ची यह देखो यह बैंगनों यह हमने खुद अपने घर में तयार किये हमने इसमें किसी भी प्रकारी रसाइनिक दोओं को प्यों नहीं जिया यह पोद प्योर औरगेनिक है इसमें हमने मुर्गियों की बीठ और गोबर खात के दोवारा यह प्यार किया है यह देखो ची तरह से तो किसान भायो इसी के साथ हम अगली वीडियो में आप से संपर्क करेंगे आता है अमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मस्भूलिए हमारे चैनल किसान एगरी कल्चर को आप लाइक एंड सब्सक्राइब और शेहर भी कीजिए ताकि हम आपको नही नही वीडियो और एगरी कल्चर की नही टेकनिकल काम आपको यहां पे नही नही वीडियो डालेंगे